Hello friends, welcome to YouTube channel education Niketan. जैसा कि मैंने टॉपर की जो वीडियो अपलोड की थी उसमें बताया था कि शाम को 35 से 40 MARKSHEET आपके साथ साझा करूंगा। उसी कड़ी में हम हिंदी लिटरेचर, PSIR, geography की लगभग 20 MARKSHEET और 10 MARKSHEET LSW, philosophy, geology और अन्य सब्जेक्ट से संबंधित इसमें शामिल किए हैं। हम जिनका भी माध्यम हमें मालूम रहेगा कि आंसर लैंग्वेज, आंसर राइटिंग की इनकी माध्यम क्या थी, वो भी मैं आपके साथ साथ साझा करता जाऊंगा। इन्हें हिंदी साहित्य में 175 अंक प्राप्त हुए हैं, जीएस पेपर 1 में 165, जीएस पेपर 2 में 109 और इंटरव्यू में इन्हें नंबर मिले हैं 90। यानी कि आप देख सकते हैं कि इन्हें हिंदी साहित्य में अच्छा अंक प्राप्त हुआ है। जीएस पेपर 2 में जब आप मैक्सिमम MARKSHEET देखेंगे तो बहुत स्ट्रिक्ट मार्किंग हुई है। जीएस पेपर 2 में बहुत बिरले लोग हैं जिन्हें 150 से ऊपर अंक मिले हैं। इनका अंतिम रूप से चयन नहीं हुआ है, इसलिए मैंने इनका नाम हटा दिया है। इनका ऑप्शनल पेपर भी हिंदी लैंग्वेज एंड लिटरेचर है। 170 अंक प्राप्त हुए हैं। जीएस, जीएस पेपर 2 में 120, पेपर 1 में 132 अंक भी इन्हें मिले हैं। यानी आप देख सकते हैं कि इनका भी नंबर हिंदी साहित्य में औसतन नंबर से तुलना में अच्छा है। नेक्स्ट जो MARKSHEET है इसका भी नाम इनके रिक्वेस्ट पे मैंने हटा दिया, हाइड कर दिया है। ऑप्शनल पेपर में 170 नंबर, जीएस पेपर 1 में 126, जीएस पेपर 2 में 141, जो कि बहुत अच्छा नंबर है इस बार के मार्किंग के अनुसार। लेकिन इन्हें इंटरव्यू में काफ़ी कम अंक प्राप्त हुआ है, 66। इनका जो जीएस पेपर का लैंग्वेज था, माध्यम था, वो हिंदी था। और जिनके इंटरव्यू में, इंटरव्यू में जो इन्होंने हॉबी रखी थी वो संगीत रखा था। इन्होंने संगीत से पी, पीजी भी कर रखा है। इनका अंतिम रूप से चयन हो गया है। इन्हें हिंदी साहित्य में अगर आप देखेंगे तो 181 अंक प्राप्त हुए हैं और जीएस पेपर 1 में 142 और जीएस पेपर 2 में 133 अंक मिले हैं। इससे पहले ये 3 बार मुख्य परीक्षा दे चुके हैं। 2 बार इन्होंने इतिहास से मुख्य परीक्षा दी थी और एक बार इन्होंने पीएसआईआर से दी थी। यानी उ-, उन दो, तीन अब प्रयासों में इन्हें सफलता नहीं मिली थी, लेकिन इस बार इन्होंने ऑप्शनल चेंज करने का रिस्क लिया, हिंदी लैंग्वेज एंड लिटरेचर लिया और 181 अंक प्राप्त हुए इन्हें। आपने यूपीएससी एस्पिरेंट्स वाली सीरीज़ देखी होगी तो उसकी एक, उसमें एक डायलॉग सुना होगा आपने कि आखिरी अटेम्प्ट में ऑप्शनल चेंज करने वाले तुम पहले व्यक्ति नहीं हो और आखिरी व्यक्ति भी नहीं हो। इस तरह से बहुत से व्यक्ति रहे हैं और जिन्होंने आखिरी अटेम्प्ट में सब्जेक्ट चेंज करके सफलता प्राप्त की है। तो उसके एक उदाहरण है।
अब पीएसआईआर का देख लेते हैं। पीएसआईआर इनका ऑप्शनल पेपर है, एक सौ तिहत्तर अंक मिले हैं। पेपर टू में एक सौ इक्कीस, पेपर वन में एक सौ इक्यावन अंक, इंटरव्यू में नब्बे अंक इन्हें प्राप्त हुए हैं और इन्हें जितनी जनरल कैटेगरी की कट ऑफ गई है उतने ही अंक प्राप्त हुए हैं, पाँच सौ पैंतीस। लेकिन इन्हें कोई भी पद प्राप्त नहीं हुआ है, यानी चयन सूची में इनका नाम नहीं है। कट ऑफ के बराबर अंक प्राप्त होने के बाद भी चयन सूची से नाम किस कारण से गायब हो जाता है या उसकी क्या प्रक्रिया है, इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाकर मैं आपको समझाऊंगा कि ऐसा क्यों होता है। और ये पहली बार नहीं है जो इनके साथ हुआ है, लेकिन लोगों के मन में एक भ्रम की स्थिति होती है कि कट ऑफ के बराबर अंक लाने के बाद भी चयन क्यों नहीं हुआ। इनका जो आंसरिंग लैंग्वेज है वो इंग्लिश है। मनीष भारद्वाज, इनका अंतिम रूप से चयन हो गया है, छः सौ कुछ रैंक है इनके। इनकी इंटरव्यू हम कोशिश करेंगे कि चैनल पे कल अपलोड कर सकें। इनकी भाभी की इंटरव्यू हमने एक दिन पहले चैनल पे अपलोड की है। देवर और भाभी दोनों का सिलेक्शन सिक्सटी फोर्थ में हुआ है। उनका ऑप्शनल पेपर एल एस डब्ल्यू था और इनका ऑप्शनल पेपर पी एस I R रहा है। दोनों की जो माध्यम है वो इंग्लिश मीडियम है। इन्हें इंटरव्यू में काफ़ी कम नंबर मिले हैं। अगर इन्हें इंटरव्यू में अगर हंड्रेड के करीब नंबर मिलते तो हो सकता है कि ये टॉप हंड्रेड में इनकी रैंक होती। ये काफ़ी यंग कैंडिडेट हैं। जब इन, इन, इन्होंने फॉर्म कंप्लीट किया था उस समय सिक्सटी फोर्थ का, उस समय कुछ पद के लिए ही एलिजिबल थे। इनका भी ऑप्शनल पी एस I R है, एक सौ छियासठ अंक इन्हें प्राप्त हुए हैं। जी एस पेपर टू में एक सौ सत्रह और जी एस पेपर वन में एक सौ उनतीस। आप देख सकते हैं कि हिंदी माध्यम के साथ भी इन्होंने पी एस I R में एक सौ छियासठ अंक प्राप्त किया है। यानी ये जो मिथ है कि हिंदी माध्यम से पी एस I R में नंबर नहीं मिलते हैं, इसको इन्होंने तोड़ा है। यानी कि हिंदी माध्यम में भी अगर आप अच्छा लिखते हो पी एस I R में तो आपको नंबर मिल सकते हैं। जहाँ तक जी एस पेपर वन की और पेपर टू की बात है, दोनों में इन्होंने वन एंड हाफ क्वेश्चन छोड़ दिया था। इनका भी ऑप्शनल पी एस I R है, एक सौ पच्चीस अंक मिले हैं, जी एस पेपर टू में एक सौ सोलह और पेपर वन में एक सौ चार। इनका भी माध्यम जो है हिंदी है। इनके साथ एक ऑप्शनल पेपर जब दे रहे थे तो इन ट्रेजिडी हो गई थी कि ये बीस मिनट देर से किसी कारण से, तकनीकी कारण से इन्हें रोक दिया गया था। अब बीस मिनट बाद से इनकी परीक्षा शुरू हो पाई थी। इसके बाद भी इन्होंने एक सौ पच्चीस नंबर प्राप्त किया है। यानी कि आप देख सकते हो कि ओवरऑल पी एस I R में इस बार की जो मार्किंग है वो बहुत अगर अच्छी नहीं हुई है तो बहुत ख़राब भी नहीं हुई है। अगर आपकी पकड़ अच्छी है सब्जेक्ट पे, वेस्टर्न थिंकर्स आपको पसंद हैं तो ये सब्जेक्ट आप ले सकते हो।
ये एल एस डब्ल्यू इनका ऑप्शनल पेपर है जिसमें इन्हें 175 अंक प्राप्त हुए हैं। इनका माध्यम इंग्लिश है। इनकी वीडियो हमने ऑलरेडी चैनल पर अपलोड कर दिया है। जीएस पेपर वन में 145 और पेपर टू में 121 अंक इन्हें प्राप्त हुए हैं। इंटरव्यू में इन्हें 90 अंक प्राप्त हुआ था। नेक्स्ट है, इनका ऑप्शनल पेपर ज्योग्राफी है। ज्योग्राफी में इन्हें 180 अंक प्राप्त हुए हैं, यानी कि बहुत ही औसम नंबर है ज्योग्राफी में। जीएस पेपर वन में 150, जीएस पेपर वन में 138, यानी कहीं से रिटर्न एग्जाम में इनका जो अंक है वो ऐसा नहीं है कि इनका चयन नहीं हो, लेकिन इनका अगर आप इंटरव्यू का मार्क्स देखेंगे तो मात्र इन्हें 45 नंबर मिले हैं। यानी ये जो कुछ लोग कहते हैं कि बीपीएससी में कुछ मिनिमम अंक निर्धारित है कि इंटरव्यू में इससे कम नहीं मिलता है, ये मिथ है। बीपीएससी में इंटरव्यू में किसी कैंडिडेट को 30 नंबर भी प्राप्त हुए हैं, यानी कि इंटरव्यू बीपीएससी में बहुत मायने रखता है। आपको जिस तरीके से आप प्रीलिम्स की तैयारी करते हैं, मेंस की तैयारी करते हैं, उसी तरीके से आपको इंटरव्यू की भी तैयारी करनी पड़ेगी, क्योंकि कुछ कैंडिडेट्स को इंटरव्यू में काफ़ी कम नंबर मिले हैं। आपको मैंने हिंदी साहित्य का भी एक दिखलाया था जिनको कि रिटन एग्जाम में काफ़ी अच्छे अंक मिले हैं, इसके बाद भी इंटरव्यू में उन्हें कम अंक मिले थे, जिसके कारण उनका चयन नहीं हो पाया था। इनका भी ऑप्शनल ज्योग्राफी है, एक सौ छिहत्तर अंक मिले हैं। जीएस पेपर वन में 162, जीएस पेपर टू में 135 अंक इन्हें मिले हैं, इंटरव्यू में तिहत्तर अंक मिले हैं और ओवरऑल इन्हें 546 नंबर प्राप्त हुआ है और इनका चयन इस पर हुआ है। यानी कि आप ज्योग्राफी का और भी कुछ MARKSHEET हैं, उनके भी नंबर 165 से 170 करीब हैं। मात्र दो ही लोग हैं जिनके की नंबर 125 से कम है। उन्होंने इंटरव्यू साझा, उन्होंने MARKSHEET साझा करने से मना कर दिया है, किंतु उनके अगर आप नंबर देखेंगे तो औसतन जीएस पेपर में भी नंबर कम आए हुए हैं। हम जब ऑप्शनल पेपर का मार्क्स देखते हैं तो उसके साथ जीएस का भी एनालिसिस करते हैं, जिससे हमको पता चलता है कि जीएस के मार्क्स के साथ ऑप्शनल मार्क्स किस तरीके से प्राप्त हो रहे हैं। और मैथ के तो क्या ही कहने, आपको मैंने टॉपर्स के मार्क्स दिखाई दिए है 278। इनके भी मार्क्स देख लीजिए आप, जीएस पेपर वन में 178, पेपर टू में 133 और मैथमेटिक्स यानी ऑप्शनल पेपर में 225 अंक। तो इस बार मैथ के तो अलग ही जलवे हैं, उसकी बात ही करनी बेमानी है। जीएस पेपर वन में 150 यानी कि अच्छा अंक प्राप्त हुआ इन्हें, पेपर टू में 118, स्ट्रिक्ट मार्किंग के अनुसार इसे भी आप खराब नहीं कर सकते हैं, लेकिन हिस्ट्री ऑप्शनल में इन्हें एक सौ बिरासी नंबर, एक सौ बाईस नंबर मिले हैं, जबकि ऐसे नहीं है कि इन्हें हिस्ट्री में पकड़ इनकी बहुत ख़राब है। बासठवीं बीपीएससी में इन्हें हिस्ट्री में एक सौ पैंसठ नंबर प्राप्त हुए थे। यानी आप समझ सकते हैं कि इस बार हिस्ट्री की मार्किंग जो है वो थोड़ी सी कहीं ना कहीं टफ हुई है, उसका रीजन पेपर रहा हो या जो भी रहा हो।
ये फिलॉसफी की MARKSHEET है, इन्हें फिलॉसफी में 178 नंबर मिले हैं। जीएस पेपर वन में 170, यानी बहुत अच्छा नंबर है। जीएस पेपर टू में एक सौ उनतीस, मैंने आपको बार बार बताया है कि इस बार जीएस पेपर टू की बहुत ही स्ट्रिक्ट मार्किंग हुई है। इंटरव्यू में इन्हें 79 मार्क्स मिले हैं और टोटल इन्हें पाँच सौ छप्पन अंक प्राप्त हुए हैं, यानी ये भी चयनित कैंडिडेट का MARKSHEET है। तो ये हमने कुछ MARKSHEET आपके साथ साझा की। अभी एल एस डब्ल्यू का मेरा प्रयास है कि एल एस डब्ल्यू में जब पंद्रह से बीस MARKSHEET हो जाएं तो उसकी एक अलग से वीडियो बनाई जाए, क्योंकि एल एस डब्ल्यू का भी बहुत क्लियर कट अंदाज़ा नहीं मिल पा रहा है कि मार्किंग किस तरीके से हुई है। हिंदी लिटरेचर का मार्किंग अच्छा हुआ है, पी एस आई आर का एवरेज हुआ है, लेकिन एल एस डब्ल्यू का एग्जैक्ट आइडिया नहीं लग पा रहा है, खासकर हिंदी माध्यम में क्या प्रदर्शन रहा है उसका। तो जो ही उसकी MARKSHEET उपलब्ध होगी हमारे पास, आपके साथ साझा करेंगे। अगर आपको हमारा यह प्रयास अच्छा लगे तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।